घर का कच्रा जो लोग घर की बाहर फेक देते हैं ये सोचकर कि ये तो बस मेरे घर को गंदा करेगा लेकिन आप बिहार में लोग कच्रा को फेकिंगे नहीं बलकि अपनी घर में सजो कर रखने वाले हैं क्योंकि अब वो कच्रा वो काम करेगा जो बिहार की सरकार नितीश कुमार भी नहीं कर पा रहे हैं ऐसे में अब आप सोचेंगे कि हम कच्रे से नितीश जी की तुलना कर रहे हैं तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है अपनी बातों को साफ करते हुए हम आपको बता दे कि नितीश कुमार का नाम हमने इसी ले लिया क्योंकि इसी सुशाशन बाबू के नाम पर पुतला जलाया जाता है मुर्दाबाद की नारी लगाया जाते है और पता है ये सब क्यों होता है क्योंकि बिहार में बेरोजगारी को बरहावा देने वाले कोई और नहीं बलकि यहां की सरकार है इन्हें शराबंदी के जूटे ड्रामे और कई जूटे बादों से वक्त नहीं मिलता जो कि ये रोजगार पे ध्यान दे सके लेकिन अब ये काम नितीश कुमार नहीं बलकि बिहार के हर घर से निकलने वाला वो कच्रा करेगा यानि कि घर-घर से कच्रे से अब लोगों को दस हजार तक के सैलरी वाले रोजगार मिलेंगे तो कैसे आप ये रोजगार पा सकते हैं और इसके शुरुवात कब और कैसे होनी है ये सारी जानकारी हम आपको देंगे इस वीडियो में उसके पहले नमश्कार आप देख रहें जन्ता जंक शनुर मैं आपकी साथ वंदना कैमरा पर सन ओम प्रकाश के साथ यात्रे गंड क्रेप्या ध्यान दे अब भारत में कहीं भी ट्रेड में बैठे बैठे आप अपने मन पसंदिदा रेस्टोरेंट से खाना ओरर कर सकते हैं और अपनी यात्रा को जाएकेदार बना सकते हैं यात्रा में खाना ओर्डर करने के लिए अभी डाउनलोड करें रिल रेस्टोर अप, प्ले स्टोर या आपल स्टोर पर बिहार के शेखपूरा में अब घर-घर से निकलने वाले कच्रे का उपयोग रोजगारी बढ़ाने में किया जाने लगा है अब आप सोचेंगे कि कच्रे से रोजगार कैसा तो बतादे कि कच्रे का उपयोग करके जय विए खाद तयार किया जा रहा है और फिर उसे बाजार में बेचा जा रहा है शेखपूरा नगर परिशद ने इसके शुरुवात की है और शुरुवात ऐसी जिसने 50 लोगों को नौकरी भी दे दी है ऐसे में जब से लोगों को पता चला है कि घर से निकलने वाले कच्रे से एक खास प्रकार का खाद तयार किया जा रहा है और उसे बेच के एक तरफ पैसे कमाई जा रहे है तो वहीं दूसरी तरफ लोगों को नौकरी भी दी जा रही है जिसके बाद जल्दी कोई कच्रा देने को तयार नहीं हो रहा है और साथे इस प्रक्रिया को जानने के लिए उच्सुक भी बैठा है ऐसे में बतादे कि घर के कच्रे से तयार किये जाने वाले इस जैविक खाद का उपयोग किसान अपने फल, सबजी और भी कई फसलों में करते हैं इसी को देखते हुए इस जैविक खाद को 5 रुपय प्रती किलो बेचा जा रहा है यूँ घर के कच्रे से जैविक खाद बनाने की शुरुआत नगर परिशत द्वारा करी 6 महिने पहले की गई और अभी तक इसके बिक्री 5000 रुपय तक हो चुकी है ऐसे में नगर के सभी वाडों में यानि के सभी घरों में जाकर पहले सफाई कर्मी वहां से गिला और सुखा कच्रा इकठा करते हैं और फिर उसे ठेले पर लात कर किसी एक जगा ले जाते हैं जिसके बाद सभी कच्रे को लेकर चड्मी, कंपोस्ट, खाद, प्लांट तक उसे पहुचाया जाता है और फिर घर से लाए गए सुखे और गिले कच्रे को करीब 25 मजदूरों द्वारा अलग किया जाता है यानि की गीले और जो सुखे कच्रे एक में मिले हुए होते हैं, उनको 25 मजदूर मिलकर अलग करते हैं और फिर उसी हॉज में डाल दिया जाता है, और वही सुखे कच्रे को अलग रखा जाता है और ठीक 35 से 45 दिनों की बाद हौज में डाले गए कच्रों से जैविक खाद बन कर तयार हो जाता है जिससे प्लास्टिक के बैग में 5 किलो तो कभी 10 किलो का पैकेट बनाया जाता है और उसे लोगों के बीच बेचा जाता है ऐसे में इस खाद उत्पादक प्लांट पर नगर परिशद वारा हर महीने 2 लाख खर्च किये जा रहे हैं और इसकी देख रेक करने की जिम्मेदारी एक NGO को दे दी गई है इतना ही नहीं बलके इस प्लांट में अभी तक 50 मजदूर काम करते हैं जिनकी सैलरी 8,000 से 10,000 तक है ऐसे में अभी इसकी जानकारी सभी लोगों को नहीं है और यहीं वज़ा है कि ना ही रोजगार ज्यादा लोगों को मिल पा रही है और ना ही इसकी बिकरी कुछी खास हो पा रही है लेकिन इसमें जो भी जुरना चाहते हैं वो शीखपुरा के कच्रा प्रबंधन के तहत जाकर वहां से इसका प्रसक्षन ले सकते हैं यानि कि कैसे कच्रे से इक हाथ को तयार करना है कैसे इस प्लांट की शुरुवात करनी है ये सारी जानकारी ले सकते हैं और इसकी शुरुवात कर लोगों को भी रोजगार दे सकते हैं और साथ ही कच्रे से पैसे कमा सकते हैं ऐसे में हमने आपको ये जानकारी इसलिए दी क्योंकि हम भी नहीं चाहते थे कि आप बेरोजगारी के शिकार हो और साथ ही घर के कच्छरे का भी इस्तमाल हो सके तो इसी के साथ हमें दीजे इजासत और देखते रहे जुनता जंक्शन धन्यवाद